आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, the question here given is that if 20 triangle 30 is equal to 5, 90 triangle 40 is equal to 13 and 20 triangle 20 is equal to 4, then find the value of 90 triangle 80 is equal to what? तो इस क्वेश्चन में हमें कुछ रिलेशन दिए गए हैं, जैसे 20 और 30। अगर हम इसको आसान भाषा में समझें, आसान शब्दों में समझें, तो 20 और 30 के बीच में हमें कुछ ऐसा मैथमेटिकल ऑपरेशन करना है जिससे कि वह 5 आ जाए। 90 और 40 के बीच में हमें उसी तरीके से ऐसा कुछ ऑपरेशन करना है जिससे कि 13 आ जाए। एंड, एंड वैसे ही 20 और 20 के बीच में अगर वैसा कुछ ऑपरेशन किया गया है जो कि 4 आ गया है, मतलब इन सब में ऐसा आया है, 20 और 30 में ऑपरेशन किया गया है तो जो 5 आया है, सेम उसी लॉजिक के थ्रू 90 और 40 में ऑपरेशन किया गया है तो 13 आया है, और 20 और 20 में किया गया है तो 4 आया है। उसी सेम लॉजिक के थ्रू हमें 90 और 80 में ऐसा ऑपरेशन करना है, इसी लॉजिक को फॉलो करते हुए हमें इसमें भी ऐसा ऑपरेशन करना है और देखना है कि इसका वैल्यू क्या आता है। तो आइए सबसे पहले तो हम जानने की कोशिश करते हैं कि सबसे पहले क्या दिया गया है, बीस twenty triangle thirty is equal to five and ninety triangle forty is equal to thirteen and after that दिया है twenty triangle twenty is equal to four, और हमसे पूछा है इसमें कि 90 ट्रायंगल 80 का वैल्यू क्या होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इस बात को जानने की कोशिश करते हैं कि इसमें ऐसा किस लॉजिक के थ्रू इन दोनों के बीच ऐसा रिलेशन, ऐसा क्या किया गया है जो कि 5 आया है। तो सबसे पहले हम इन दोनों नंबर को ऐड कर देते हैं, 20 प्लस 30 तो कितना आ जाएगा 50, और इस 50 को हम डिवाइड कर देते हैं 10 से, तो हमारा कितना वैल्यू आ जाएगा 5। मतलब इसमें वही नंबर है, इन दोनों नंबर को ऐड करके फिर उसमें 10 से भाग दे दिया गया है। फिर अगर हम इसको चेक करते हैं तो इन दोनों को अगर ऐड करते हैं तो आता है 130, और इसे हम जब 10 से भाग देते हैं तो कितना आता है 13, जो कि यहाँ दे दिया गया है नंबर। यानी कि यहाँ तक तो मेरा लॉजिक सही है। अगर हम 20 प्लस 20 करते हैं तब आता है नंबर 40 और इसे हम जब 10 से भाग देते हैं तो कितना आता है 4, जो कि नंबर यहाँ दे दिया गया है। इसका मतलब हमारा लॉजिक बिल्कुल ही सही है कि हमें इन दोनों नंबर को आपस में ऐड करके और फिर उसे 10 से भाग कर देना है। अगर उसी लॉजिक को फॉलो करते हुए अगर हम इसमें वैसा ही ऑपरेशन करें तो अगर हम इन दोनों को ऐड करते हैं तो 90 प्लस 80 कितना आ जाएगा, 100, सॉरी 170, 170 आ जाएगा। और फिर इसे जब हम 10 से भाग करते हैं तो मेरा वैल्यू आ जाएगा 10। इसका मतलब कि इस क्वेश्चन मार्क वाले प्लेस पर कितना आएगा, 10। सॉरी सॉरी थोड़ा सा यहाँ गलती हो गया। अगर इसमें हम 10 से भाग करते हैं तो मेरा आंसर आता है, यानी वैल्यू आता है 17 और क्वेश्चन मार्क वाले प्लेस पर आ जाएगा 17, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है, जो कि बिल्कुल ही सही है। I hope it is clear to you. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।